हरियाणा प्रदेश में कांग्रेस की तरफ से अभियान की शुरुआत कर दी गई है और अभियान का नाम है हरियाणा मांगे हिसाब। भाजपा से हरियाणा मांगे हिसाब, लेकिन किस तरीके से ये हिसाब मांगा जा रहा है इसके लिए पंद्रह पॉइंट की एक चार्जशीट भी बनाई गई थी और आज से ये अभियान किस प्रकार से शुरू हुआ है, हमारे साथ नवनिर्वाचित एमपी हैं जयप्रकाश जी, उनसे हम बात करेंगे। सर, किस तरीके से इसके कार्यक्रम तय किए गए हैं और क्या संदेश जो है कांग्रेस इससे देने के लिए अब फील्ड में उतर रही है?
देखो, कांग्रेस हाईकमांड ने हमारे साथी दीपेंद्र सिंह हुड्डा को इस कार्यक्रम का इंचार्ज बनाया है। पूरे हरियाणा प्रदेश में दीपेंद्र सिंह हुड्डा के नेतृत्व में हरियाणा मांगे हिसाब का कार्यक्रम शुरू आज से हो चुका है। तो जैसे आज करनाल से उन्होंने वो जा रहे हैं, ये एक शहर में एक असेंबली में पाँच से सात किलोमीटर या कोई बड़ी रैली, चार जगह पॉइंट, तो मतलब जन, जैसे जन जागरण अभियान, तो उसमें दो चीज़ें हैं। एक तो हमने उनसे हिसाब मांगा है जो उन्होंने सत्यानाश किया है दस साल इस प्रदेश का, जिसको चार सीट कहते हैं, आपके सामने ही है, कोई एक भी बात पूरी करी हो तो बताओ। दूसरा है, एक संकल्प है हरियाणा प्रदेश कांग्रेस कमेटी के, जो चुनाव घोषणा पत्र में डाल दिए जाएंगे, उनको लेकर के हमारा एक एक साथी हरियाणा प्रदेश के घर घर में जाने के लिए एक महीने का सबको समय दिया है। उसी कड़ी में उन्नीस तारीख को चार बजे हांसी में दीपेंद्र सिंह हुड्डा के नेतृत्व में यात्रा निकाली जाएगी और बीस तारीख को सुबह नारनौंद विधानसभा क्षेत्र में, दोपहर के बाद जींद शहर में, जींद असेंबली में। तो इस तरीके से नब्बे के नब्बे हलकों में हमारा एक ही इस सरकार से लड़ाई है कि जनता को हिसाब दो, क्योंकि असेंबली में आपने देखा कि हुड्डा साहब जितनी लड़ाई लड़ सकते थे, हमारे जो दूसरे माननीय विधायक हैं जितनी लड़ सकते थे लड़े, लेकिन लोगों ने कभी हिसाब नहीं दिया। प्रजातंत्र में जब सत्ताधारी दल निरंकुश हो जाए तो फिर विपक्ष का कर्तव्य बनता है जनता के बीच में जाए, जनता को बताए कि भैया आप लोगों ने ऐसे लोगों को चुन करके भेज दिया जिनके सिर के ऊपर भ्रष्टाचार नाच रहे हैं।
जी जी, लेकिन कांग्रेस के लिए ये भी चुनौती रहेगी कि जो आपसी गुटबाजी है, आपसी बयानबाजी है, आपकी टिकट तक को लेकर के अब जीतने के बाद भी बयानबाजी हो रही है, उन्हें कैसे कांग्रेस उनसे कैसे पार पाएगी?
ना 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 ना, कोई बयानबाजी नहीं है, कोई गुटबाजी नहीं है। आज सब कांग्रेस का हर एक एक नेता, एक एक साथी कांग्रेस पार्टी के लिए काम कर रहे हैं और कोई बयानबाजी नहीं है।
आप चंडीगढ़ में हैं, इससे पहले कार्यक्रम भी हुए हैं, एक कार्यक्रम में हालांकि आप नहीं थे, लेकिन उससे पहले जब कार्यक्रम था कांग्रेस ऑफिस में तो आप मौजूद थे। कुमारी शैलजा किसी कार्यक्रम में नज़र नहीं आती, वो सवाल उठाती हैं कि बेहतर हो सकता था रिजल्ट अगर टिकट वितरण ठीक होता, ये तमाम चीज़ें कही जाती हैं, तो क्या मानते हैं असर पड़ता है?
हमारी पार्टी का मामला है, ये पार्टी प्लेटफॉर्म की बातें यहाँ नहीं, यहाँ हम सब इकट्ठे हैं मिलकर के चुनाव लड़े।
संगठन आपके पास नहीं है, कैसे जाएंगे आप चुनाव?
बड़ा भारी संगठन है, जो संगठन हमारे पे है वो इनके सही नहीं किसी पे। मैं अब की बार देखो पार्लियामेंट लड़ा, हमारे हर बूथ पे बूथ के संभालने वाले थे, पोलिंग एजेंट हर पोलिंग बूथ पे थे, बाहर हमारे लोग बैठे थे, प्रचार के लिए हमारी कमेटियां बनी हुई थी। अब आप ये एक बात मेरे समझ में नहीं आती, आप बार बार एक ही प्रश्न करते हो कि संगठन नहीं है। एक ना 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 का
दस साल से ऊपर का वक्त हो गया ना जी। आप ये बताइए, आप जयप्रकाश जी एक चीज़ देखिए कि आपके नेता बयान देते हैं कि संगठन होता तो बेहतर होता, कुछ नेताओं से हम भी बात करते हैं तो उनका भी ये कहना है कि बूथ पे अच्छी मैनेजमेंट हो सकती है। या तो आप कह रहे हैं कि सवाल ना उठे कि आपने कई प्रदेश अध्यक्ष बदल दिए, अभी प्रभारी आए थे हाल ही में, उनका भी ये कहना था कि जल्द जो है एक बैठक करके हम संगठन की घोषणा कर देंगे, वो टाइम भी पूरा हो चुका है।
यही बताओ बात, हम तो हमारी गेला में खाम खा पड़ रहे हो, इन्हीं में तो संगठन बनना जो काम करने लग रहे हैं।
तो अनाउंस कर दीजिए सर उसको, क्यों फिर वेट कर रहे
और संयोजक अनाउंस हो, पीसीसी के डेलीगेट बन रहे, एआईसीसी के डेलीगेट बन रहे, प्रदेश कांग्रेस कमेटी बन रही, हमारे फ्रंटल ऑर्गेनाइजेशन के सारे संगठन के लोग बने हुए हैं। ये तो बहुत सौदा बना हुआ हमारा, तो बहुत ज़्यादा से संगठन ने मारा। बीजेपी का संगठन तो मैंने भी देखा से रणजीत सिंह तो एजेंट ही नहीं पाए हुए, इनके तो पन्ना भी गया और प्रमुख भी गए और वह इनकी कापी भी पैट गई, इन पर नहीं बचे कुछ संगठन।
हैं? हम्म,
और बाजा लड़ाई बीजेपी वाला की, यह बात तो तुम कर देनी मारी तो पूछ लो। धर्मवीर सिंह सांसद हैं भिवानी महेंद्रगढ़ से, और राव साहब जो केंद्र में मंत्री हैं, वो आए थे, बोले सब कुछ ठीक नहीं है बीजेपी में, बड़ा भारी गड़बड़ है। वो तो बड़ा भारी बोले आगे सरकार नहीं बनती बीजेपी की, बड़ा खिलाफ बोल रहे हैं। उधर से विज साहब इनसे बात नहीं करते, इनके तो जूतिया में खीर बने, इनके इनके तो अंदर विधायक भी रोड़ा कर रहे हैं, और यहाँ यहाँ नहीं यूपी में बाज रहा डंडा, सारे देश में डंडा बज रहे इनका बीजेपी का।
आप सर खाली एमपी नहीं बल्कि सीनियर नेता हैं कांग्रेस के, लेकिन आप क्या मानते हैं आगे विधानसभा में इन तमाम मैनेजमेंट को देखते हुए टिकट वितरण किस प्रकार से हो? हाल ही में एक बैठक भी हुई थी आपकी, क्या कुछ सुझाव बाकी सब नेताओं के थे और आपका सुझाव उसमें रहा है? कौन सा क्राइटेरिया सबसे बड़ा होगा, क्योंकि आवेदन भी मांगे गए हैं सभी से कि जो चुनाव लड़ना चाहते हैं वो आवेदन दीजिए इकतीस जुलाई तक।
देखिए संगठन जो मीटिंग की बात है, पार्टी की बात, वो तो हम मीडिया में नहीं बोलेंगे, लेकिन पार्टी के शीर्ष नेतृत्व ने और प्रदेश नेतृत्व ने ये निर्णय लिया कि टिकट मेरिट पे होगी, मतलब माथा देख के टिक्का नहीं लगेगा, टिक्का मेहनत से लगेगा और सर्वे से टिकट मिलेगी और उसका रिजल्ट बहुत पॉजिटिव जाएगा।
माथा देख के टीका नहीं लगेगा, थोड़ा क्लियर कर दीजिए इसका मतलब क्या है।
भाई पहले जैसे ये हो जाता था, इसको दे दो, इसको दे दो, इसको दे दो, उसका काम देख के सर्वे होगा, सर्वे में जो आएगा वो कोई भी हो उसी को मिलेगी।
अच्छा, अब आगे आप कैसे देख रहे हैं चुनाव किसके नेतृत्व में लड़ा जाएगा? भाजपा ने क्लियर कर दिया, अमित शाह पंचकुला आए थे कि नायब सैनी चेहरा होंगे, कांग्रेस अपना चेहरा बता पाएगी?
यार उनके तो पल्ले कुछ नहीं, किसी ने चेहरा बना लो।
उनके पल्ले सरकार है सर, आज आप ऐसे क्यों?
आ गए सरकार, सरकार भी अल्पमत की है। अगर थोड़ी सी इंसानियत और नैतिकता होती तो इस्तीफा दे देना चाहिए बीजेपी में, लेकिन इनमें इंसानियत तो है ही नहीं, नैतिकता नाम की चीज़ नहीं, मूल्यों पर आधारित राजनीति कर देनी, राजनीति करते हैं सूद को सूद की, भ्रष्टाचार की, और गंदी और गंदी गंदी बातें करते हैं ये। मैं सारी नहीं बताता। मैं तो एक ही बात कहना चाहूँगा कि कांग्रेस पार्टी हरियाणा प्रदेश में बहुत मजबूत है और जिस तरीके से हरियाणा में एक बार कांग्रेस कमज़ोर हो गई थी, इसमें कोई दो राय नहीं, लेकिन जिस दिन से चौधरी उदयभान जी को आदरणीय श्रीमती सोनिया गांधी जी ने पीसीसी प्रेसिडेंट बनाया है और चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा को के नेतृत्व में जिस तरीके से उदयभान जी ने और दीपेंद्र सिंह हुड्डा ने काम किया, आदमपुर का बाई इलेक्शन तो आपने देखा है। अमित शाह जी क्यों आ रहे हैं? अमित शाह जी इसलिए आ रहे हैं कि आदमपुर के इलेक्शन से लेकर के अब तक जो इतनी तेज एससी बीसी का साथ कांग्रेस पार्टी ने मिला है, किसी तरीके से इन लोगों को रोका जाए, कोई प्रलोभन दिया जाए, लोभ लालच दिया जाए और जुमले से प्रचार किया जाए।
सरकार तो सर बड़े फैसले कर रही है, लेकिन आप जुमला कह रहे हैं गांव के अंदर अगर कोई कमी थी तो ई टेंडरिंग में जो छूट है वो वो पंचायतों के अंदर दे दी, जो प्लाट थे वो देने को लेकर के घोषणा कर दी, और भी जो लोगों से जुड़े मुद्दे थे, प्रॉपर्टी आईडी, परिवार पहचान पत्र, स्टिल्ट प्लस फोर, लगातार कई फैसले कर दिए उन्होंने, एक के बाद एक फैसले कर रही है सरकार।
क्या के फैसले कर दिए, आग कर दिए यार, तो ऐसे सत्यानाशी हैं ये, अपने फैसले क्या कर दिया। मुझे पुलिस के कर्मचारी मिले, बोले भाई साहब हुड्डा साहब के राज में बीस दिया कर दे डेली, इन्होंने आंधे हमारी दस करी थी, वही बीस करी है। हुड्डा साहब के राज में साठ वर्ष की वो करी थी उम्र, उन्होंने डर गए, साठ ये करना चाहते थे। हुड्डा साहब ने दलितों को, बैकवर्ड क्लासेस के लोगों को जो चार लाख कितने हजार प्लॉट बांटे थे, हाँ, तो उनमें तक कि मैं बच गए थे तो वह ठा लिए। ये तो हुड्डा साहब जे न्यून दे कर दे, न्यून देखने लग जे, न्यून कर दे, न्यून देखने लग जे, इनका पल्ला कुछ नहीं। जो भूपेंद्र सिंह हुड्डा की सरकार की योजनाएं थी जिनको इन्होंने रोक दिया था, सिर्फ उन योजनाओं पर इस प्रदेश को दोबारा वोट लेना चाहते हैं। लेकिन इससे मन कैसे बदलेंगे लोगों के, लोग इनके खिलाफ हो गए। और आज तो तुमने देख लिया होगा, बाई इलेक्शन मैं इस पार्लियामेंट में जाता था ना, तो मैं जब एक बात कहता था, भाई कांग्रेस प्रदेश कांग्रेस कमेटी ने पांच छह बातें कही हैं और उदय भान जी की अध्यक्षता में हुड्डा साहब के नेतृत्व में जिस तरीके से हम गए और लोगों से एक बात कहते थे तो लोग ही बात कहते जेपी इब क्या चिंता ना करे, इब क्या थारा हुड्डा ना बनावांगे। उनके नाम तो वोट लिए कि नहीं, वोट उन्हीं के नाम से मिलते हैं। जिस नेता के नाम से वोट मिलते हों वो तो पार्टी कभी भी हमारे यहाँ अनाउंस नहीं करती। पार्टी भी हमेशा ही, हमारी पार्टी का तो एक नियम है कि विधायकों की अनुशंसा से जो विधायक चुने जाएंगे उनकी अनुशंसा से 2004 में भी ऐसे हुआ था, 9 में भी ऐसे हुआ।
अच्छा, ये बताइए, आपका जो रिजल्ट आया अभी दस में से पांच सीटें जीते, आपका शीर्ष नेतृत्व राहुल गांधी संतुष्ट है या उन्हें लगता है कि और बेटर हो सकता था हरियाणा के अंदर?
संतुष्ट है जब तो हम बात कर रहे हैं। हमारा आला कमान तो बहुत ज़्यादा संतुष्ट है।
उन्होंने किसको श्रेय दिया इसको बड़े होने के नाते?
ये बात अंदर की बात नहीं करता मैं, ना ना पार्टी की बात यहाँ करूँगा ही नहीं।
अच्छा
यहाँ तो लोगों की बात बताऊंगा कि भाई अब अब वह तो बीच में तो ना दूर छोड़ दी। हमारी जो विधायकों की अनुशंसा हाई कमांड को दी जाती है और राहुल जी ने तो बड़े डेमोक्रेट हैं राहुल जी, चाहे कर्नाटका का फैसला हुआ हो चाहे <clears throat> हिमाचल का हुआ हो, जिसके साथ विधायक थे उसी को बढ़ा दिया। और पार्टी भी अपने स्टाल इतने बड़े नेता को कमजोर नहीं करेगी। और आज तो देखो चप्पे चप्पे पे लिख दिया कि वे जिस तरीके से चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा के, यही तो बात हम बताना जावा कि हुड्डा साहब के 10 साल के काम और मनोहर लाल और आज इस सरकार के गठबंधन सरकार के कुकर्म, काम नहीं हो कुकर्म है, हमारे काम थे इनके कुकर्म, वो हमने जनता को बताने हैं, जनता फैसला कर देगी।
ठीक है, आप करीब एक सप्ताह बाद पार्लियामेंट सेशन आ रहा है, क्या मुद्दे उठाने जा रहे हैं आप?
देखिए, किसान संगठनों ने हमारे को ज्ञापन दिया था और वो हम उनकी कदर करते हैं, इज्जत करते हैं। उन लोगों ने एक बहुत बड़ा संघर्ष किया है। किसान इस देश का अन्नदाता है और इस देश के किसान की ही ताकत है जो हिंदुस्तान का नाम दुनिया में चला है। क्योंकि हमारे एक टाइम तो ऐसा था खाने के लिए अनाज नहीं होता था, लेकिन हमारे किसान ने इतना अनाज पैदा कर दिया कि दूसरे देशों में हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं। तो उनकी दो तीन मांगे थी जो निकम्मी सरकार ने धोखे से उनको उठा तो दिया, जैसे एमएसपी को कानून की गारंटी, किसान का कर्जा माफ, और जैसे पराली का कानून बनाया था, बिजली का कानून बनाया था, कई चीज़ें हैं वो हम पार्लियामेंट में उठाएंगे।
अभय चौटाला ने आईएनएलडी से गठबंधन कर लिया, कैसे देख रहे हैं आप इसको? एक नया समीकरण कह रहे हैं, थर्ड फ्रंट जो होगा वो प्रदेश के अंदर खड़ा करने का काम।
अभय सिंह की बात के ऊपर को विश्वास करे करे कि को बताओ, अभय सिंह को क्या परसेंट वोट मिली है सारा हरियाणा में? सारा कुणबे की जमानत जब्त हुई है। हाँ, गाड़ की नींद वाले सारा कुणबा पानी पी पी के मन्ना गाड़ धंधा रहा और उतने वोट तो मैं फालतू जीतता रहा। अब इनका जमाना गया, ये अब उस समय नहीं रहा इनका।
जो फैक्टर है बीएसपी वोटर का और दूसरी तरफ जाट वोटर का, वो नहीं लुभा पाएंगे।
नहीं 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 भी आप एक देखिए, यही वही परिवार है, वही पार्टी है लोकदल। उन्नीस सौ अठानवे में चौधरी ओम प्रकाश जी चौटाला जी का कांशीराम जी के साथ समझौता और ऐसा विश्वासघात किया बहुजन समाज के साथ, बसपा के साथ, बहुजन समाज पार्टी के साथ, पांच बस दिया गठबंधन तोड़ दिया। बोले हम तो बीजेपी का साथ देंगे। अरे भले आदमियों, बारात किसी की चल रही थी, दूल्हा को और बना दिया। वोट कांशीराम जी की बसपा के लेके गए थे, अरे जाए बैठे नहीं इन पर तसल्ली कोई नहीं करता। अरे जो तसल्ली करते होंगे मेरे भाई, बाईस हजार वोट आए चार पार्लियामेंट में कुल। अभय सिंह चौटाला खुद लड़ रहा था, बहत्तर हजार पर्ची आई है और वह भी न्यू आएगी कि थोड़ी सी कहीं न कहीं कमी रहेगी, वरना ने वोट देकर राजी कौन है? कुछ नहीं।
नायब सिंह को जब जिम्मेदारी जब से मिली है, प्रदेश की कमान मिली है, कैसे देख रहे हैं आप उनके फैसलों को? कोई फैसले का स्वागत भी करेंगे आप किसी तरीके से?
ना ना, इनका कौन स्वागत करे था? फिर स्वागत के जाओ ना गामा में, जाओ ना शहरा में, शहरा के तो ठेकेदार बने।
सरपंच आए धन्यवाद करने यहाँ पंचकुला के अंदर जब ई टेंडरिंग को लेकर के और बाकी सारी सरपंचों की पावर बढ़ाने का जो काम किया।
<laughs> ये तो हमारी सरपंच की तो और कम कर रखी है, जो हुड्डा साहब के टाइम में थी वो करो, वो करो ना। और पर क्या करेंगे सरपंच? एच आर डी
नहीं, मिट्टी का पैसा दे दिया, लीगल लड़ाई लड़ने के लिए पैसे बढ़ा दिए, वकील जो फीस थी।
एच आर डी एफ की ग्रांट ही नहीं है, फंड ही नहीं है। फंड तो सारे और कड़ियां खर्च कर गए हैं, माल तो कहीं और ही खर्च कर दिया, गाँव में तो फंड ही नहीं है।
माहौल बदल रहा है, आप मान रहे हैं, बीजेपी के नेता मान रहे हैं कि जो घोषणा हो रही है उससे माहौल बदल रहा है सरकार।
आग बदल रहा है, माहौल बदल रहा है। फिर उनके क्या ना अंडा बीजेपी वाले, इनकी तो बहुत दुरुक्ति होगी। देखियो तो जिस दिन कोड ऑफ कंडक्ट लग जाएगा, इन बीजेपी वाले इनके रिश्तेदार भी चाह नहीं पियांदे।
तो जयप्रकाश जेपी बेबाक बोल के लिए जाने जाते हैं और इलेक्शन में किस तरीके से नब्ज टटोलनी है जनता की, उस बात को लेकर के भी इनका कोई सानी नहीं है। और सीधे तौर पर किस क्या प्रकार के मुद्दे जो है वो पार्लियामेंट में उठाएंगे और किस तरीके से कांग्रेस अपने अभियान को लेकर के आगे बढ़ रही है उसकी विस्तार से जानकारी दी है। और हांसी के अंदर, जींद के अंदर किस तरीके के कार्यक्रम रहेंगे, नारनौंद के अंदर कैसे कार्यक्रम रहेंगे आने वाले समय में अठारह उन्नीस तारीख में, उसके बारे में भी जानकारी दी है। क्योंकि हांसी और नारनौंद जो है उनके क्षेत्र के अंदर पड़ता है, तो जगह जगह दीपेंद्र हुड्डा जिसे संयोजक बनाया गया है हरियाणा मांगे हिसाब अभियान का, वो जगह जगह जा रहे हैं और इसी तरीके से अलग अलग पार्लियामेंट में, अलग अलग विधानसभा क्षेत्र में लोगों के बीच में जाकर के सरकार की कारगुजारी का हिसाब मांगने का काम कर रही है कांग्रेस। अब ये देखना है कि लोग इस पर कितना भरोसा करते हैं और किस तरीके का फ़ायदा इसे कांग्रेस को मिल पाता है। चंडीगढ़ से कैमरामैन सूर्या के साथ जितेंद्र चौधरी, Khabrain Abhi Tak.